हेलो गाइज, तो मेरा नाम है doulat suthar और आज का अपना टॉपिक है HCF and LCM best question. तो आज हम HCF and LCM best question करेंगे। तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल studyshop पर। चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें आज आपका पहला क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है, the largest number which exactly divides 189, 231, 252 and 126। वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जो इन सबको विभाजित करे। 189, 231, 252 एंड 126 आपको चार नंबर दिए गए हैं। तो इसमें बड़ी से बड़ी संख्या निकालने के लिए आपको बताया था इनका hcf निकालते हैं। तो hcf निकालते हैं अपने इन सब का, 189 का, 231, 252 एंड 126, इन सब का hcf निकालेंगे। hcf निकालने का आपको ट्रिक मैंने आपको पहले बताया था। तो इसमें सबसे पहले देखते हैं अपने प्राइम फैक्टर 2 से शुरू करते हैं। 2 इनमें से किन सबको डिवाइड करेगा? नहीं करेगा। फिर देखते हैं अपने 3, 3 का इसमें चला जाएगा, इसमें, इसमें और इसमें, इन सब में चला जाएगा। तो इसका मतलब 3। सबसे पहले 3 से इसको डिवाइड करते हैं। 3 पे चला गया, तीन सता इक्कीस एंड तीन सता इक्कीस, ये 84 पे गया, 42 पे। तो ये आ गया इसका 3। अब नेक्स्ट देखते हैं ये किसी पे जाएगा, 4 पे नहीं जाएगा, 5 पे, 5 पे कोई भी नहीं जाएगा। 5 के बाद प्राइम फैक्टर आपका आ गया 7, 7 पे ये चला जाएगा, ये भी जाएगा, ये भी जाएगा और ये भी जाएगा। 7 पे करते हैं, seven into nine, seven into eleven, seven into twelve, seven into six. अब देखते हैं आगे, आगे ये किस नंबर पे जाएगा। आगे 8 9 पे जाएगा नहीं, 10 पे नहीं जाएगा, 11 पे नहीं जाएगा। इसका मतलब इसके 7 और 3 ये दो ही फैक्टर है जिनसे ये सारे नंबर पूरी तरह विभाजित होंगे। 3 एंड 7 21। तो ये आपका आ गया इसका hcf। तो 21 वो लार्जेस्ट नंबर है जो इन सबको विभाजित करेगा। तो ये आपका आ गया इसका आंसर। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या पूछा है, product of HCF and LCM of 25 and 35। 25 और 35 के hcf और lcm निकाल के उन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले इनका hcf and lcm निकालेंगे। आपको दिया है 25 और 35। 25 और 35 में सबसे पहले 5 डिवाइड होगा, 5 इन दोनों को डिवाइड करेगा। तो ये जाएगा 5 पे और ये जाएगा आपका 7 पे। इससे आगे कोई संख्या ऐसी है जो इन दोनों नंबरों को डिवाइड करे? ऐसी कोई संख्या नहीं है। इसका मतलब इसका आपका जो hcf निकल कर आ गया वो आपका आ गया 5, 5 आपका आ गया hcf। अब इसी को कंटिन्यू करेंगे अपने फिर ये फाइव पे जाएगा, फिर ये सेवन पे जाएगा। तो आपका आ गया lcm, इसका आपका lcm आ गया five into five into seven. तो ये आपका आ गया lcm. इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये बन गया वन सेवेंटी फाइव। तो आपको क्वेश्चन में क्या पूछा है, hcf और lcm का multiply, find hcf into lcm, hcf into lcm आपको फाइंड करना है। तो आपका hcf आ गया फाइव, lcm आपका आ गया वन सेवेंटी फाइव। जब इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ गया एट सेवेंटी फाइव। तो ये lcm और hcf पे इस प्रकार आपको क्वेश्चन आ सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, इस क्वेश्चन में आपको दिया गया है find the least number which completely divided by आठ, बारह, अठारह और चौबीस। वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो आठ, बारह, अठारह और चौबीस को पूर्णतः विभाजित करे। तो इसको आपको इस क्वेश्चन में पूछा है आठ, बारह और अठारह, चौबीस को वह छोटी से छोटी संख्या फाइंड करनी है जो कि इसको कंप्लीटली विभाजित हो इस इन नंबर से। तो इसको निकालने के लिए अपने क्या करेंगे, इनका lcm फाइंड करेंगे। lcm फाइंड करेंगे अपने आठ, बारह, अठारह और चौबीस। जो आपका lcm निकल के आएगा वो इन सब नंबरों से डिविजिबल हो, इसका मतलब आपको lcm फाइंड करना है। आठ, बारह, अठारह और चौबीस का lcm निकालेंगे अपने इस विधि से। तो इसमें सबसे पहले देखते हैं ये दो से डिविजिबल होगा, नाइन पे गया और ये ट्वेल्व पे। आगे देखेंगे ये दोबारा दो से डिविजिबल होगा, नेक्स्ट फिर ये दो पे जाएगा, आगे ये जाएगा थ्री पे, फिर से थ्री पे। तो ये आपका आ गया इसका lcm, three into three into two into two into two. जब इन सबको अपने गुणा करेंगे तो आपका आ गया three into three nine eight, nine into eight seventy two, आपका आंसर आ गया सेवेंटी टू। तो ये सब के सब ये इसका lcm निकल कर आ गया। तो ये सारे के सारे नंबर इसमें से इसको विभाजित करेंगे तो ये आपका आ गया lcm. इस क्वेश्चन में आपको lcm निकालना था। अब देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको पूछा है find greatest number of five digit which completely divisible by छः, बारह, चौदह और सोलह। मतलब पांच अंकों की आपको वो बड़ी से बड़ी संख्या निकालनी है जो कि इन सबको डिवाइड कर दे। तो इसको निकालने के लिए अपने समझेंगे। सबसे पहले इसका lcm निकालेंगे, छः, बारह, चौदह और सोलह का lcm निकालेंगे अपने। lcm निकालेंगे तो आपका कितना जाएगा, ये सिक्स पे, ये सेवन पे, ये एट पे, नेक्स्ट टू पे जाएगा आपका थ्री एज इट इज, ये सेवन, ये फोर, नेक्स्ट आपका आ गया three one seven two, next आपका थ्री पे जाएगा ये one seven two, next two रह गया आपका, फिर आपका आ गया सेवन। तो ये आपका निकल के आ गया इसका lcm, two into two into two into three into two into seven, ये आपका आ गया थ्री थ्री सिक्स। ये आपका आ गया इस संख्या का lcm. अब आपको पूछा है भाई पाँच डिजिट की बड़ी संख्या, तो पाँच डिजिट की सबसे बड़ी संख्या आपकी नाइन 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 नाइन। अब इस क्वेश्चन को यहाँ से समझते हैं, मतलब आपको ऐसे पूछा है भाई पांच संख्या, पांच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या निकालो जो कि तीन सौ छत्तीस से पूर्णतः विभाजित हो। तो इस क्वेश्चन को अपने यहाँ से सोल्व करेंगे। ये संख्या अगर तीन सौ छत्तीस से पूर्णतः विभाजित होगी तो मतलब छः, बारह, चौदह और सोलह से भी विभाजित होगी। तो इसको तीन सौ छत्तीस से जब विभाजित करेंगे तो ये आपका जाएगा टू पे, टू से आपका आ गया सिक्स सेवेंटी टू, तो ये आपका बच गया इसका सेवन टू थ्री नाइन आपका नीचे उतर के आ गया। तो ये आपका जाएगा नाइन पे, नाइन से जब करेंगे आपका आ गया थ्री जीरो टू फोर, जब इसको निकालेंगे तो आपका बच गया टू फाइव फाइव नाइन आपका आ गया नीचे। थ्री थ्री सिक्स को जब दोबारा आपने सेवन से करेंगे तो आपके आया टू थ्री फाइव टू, यानी आपका दो सौ सात है जो आपका बच गया रिमाइंडर। अब इस दो सौ सात को इसमें से अगर माइनस कर देंगे तो ये तीन सौ छत्तीस से पूर्णतः विभाजित होगा, मतलब नाइन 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 और नाइन, इसमें से अगर अपने दो सौ सात को माइनस करते हैं तो ये संख्या इससे विभाजित होगी। जब इसको सोल्व करेंगे तो आपका ये आ गया नाइन नाइन सेवन नाइन टू, तो आपका आंसर निकल आ गया नाइन नाइन सेवन नाइन टू। तो ये पांच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या है जो कि इन सब नंबरों से डिविजिबल होगी। मतलब इसको छः से भी जा सकता है, ये बारह से भी, चौदह से भी और सोलह से भी। तो इस तरीके से अपने इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अब आपका देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको क्या पूछा है, find lcm of one by three, five by six, fifteen upon nine and twenty five upon twenty seven. तो आपको मैंने बताया था lcm निकालने के लिए जो न्यूमरेटर्स में दिए गए हैं one five fifteen and twenty five इन सब का निकालेंगे अपने lcm. और जो आपको डिनोमिनेटर में दिए गए हैं three six nine and twenty seven इनका निकालेंगे अपने hcf. मतलब जो अंश में दिए गए हैं उन सब का lcm और जो हर में दिए गए हैं उन सब का hcf. तो one five fifteen and twenty five का अपने lcm निकालते हैं, one five fifteen and twenty five का। जब इसका lcm निकालेंगे तो आपका lcm आएगा, ये वापस थ्री पे जाएगा और फिर ये फाइव पे जाएगा। इसका आपका lcm निकल कर आ गया five into three into five. अब इसका नीचे वाले का hcf निकालेंगे। hcf निकालने के लिए इसका फॉर्मूला है three six nine and twenty seven. तो इसमें स्पष्ट दिख रहा है आपको तीन से ये सब के सब नंबर डिविजिबल होंगे। तो ये जाएगा तीन पे, सिक्स भी जाएगा आपका थ्री पे, ये आपका three into three nine, three into nine twenty seven. तो ये आपका आ गया थ्री, आपका आ गया hcf. थ्री से three cancel and twenty five आपका आ गया इसका lcm निकल कर। अगर आपको इसी नंबर का hcf निकालने के लिए बोले तो hcf निकालने का आपका बोला था जो कि अंश में दिए गए हैं one five fifteen and twenty five, ये जो आपके न्यूमरेटर्स हैं इन सब का तो निकालेंगे अपने hcf. और जो आपको डिनोमिनेटर्स में दिए गए हैं, हर में दिए गए हैं three six nine and twenty seven, इनका निकालेंगे अपने lcm. तो one five fifteen and twenty five का जब lcm देखेंगे अपने तो ये वन ही आएगा, क्योंकि इन सब में कॉमन नंबर कोई नहीं आ रहा, तो इसका मतलब वन कॉमन आ रहा है, तो इसका hcf आपका आ गया one. Three six nine twenty seven का lcm निकालने के लिए इसको कंटिन्यू करेंगे अपने, इसको कंटिन्यू करेंगे तो आपका ये जाएगा थ्री पे जाएगा और उसके बाद वापस ये थ्री पे और फिर टू पे, तो इसका आपका lcm निकल कर आएगा three into three into three into two, तो ये आपका आ गया fifty four, one upon fifty four, ये आपका आ गया इसका hcf. तो इस प्रकार हमने इसका lcm और hcf दोनों निकाल सकते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है find hcf of three seventy and five nine two. तो आप इसको उस सिंपल ट्रिक से तो इसको निकाल सकते हैं, इसको आप एक और ट्रिक से भी कर सकते हैं। तो इसको करने का आपको, आपको एक और मेथड बताते हैं आपको। तो आप इसको फाइव नाइन टू को इसमें लिखें और छोटे नंबर को इससे डिवाइड करें। जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये आपका वन पे जाएगा, तो आपका शेषफल क्या बचेगा, दो सौ बाईस। अब ये जो नंबर यहाँ जिससे अपने डिवाइड कर रहे हैं वो इसके आपके भागफल में आ जाएगा और 222 से ये दोबारा डिवाइड किया जाएगा। जब इसको अपने डिवाइड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा वन पे टू टू टू, तो ये आपका शेषफल बच गया एट फोर एंड वन। जब इसको अपने 222 से डिवाइड करेंगे तो ये आपका फिर से वन पे जाएगा, तो आपका शेषफल आएगा सेवेंटी फोर। फिर से ये इसके भागफल में चला जाएगा। जब 148 यहाँ पर आएगा, 74 से जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये दो पे जाएगा, ये 148 को पूरी तरह कटेगा। जब आपके रिमाइंडर में शून्य आ जाए यानी कि जीरो आ जाए तब तक इसको रिपीट रिपीट एंड रिपीट करते जाना है। तो ये आपका जहाँ पर ये जाके रुक जाएगा वो इसका HCF आ गया, मतलब इसका आपका 74 HCF आएगा। तो ये आपका आ गया आंसर। तो आप इस विधि से भी आप HCF निकाल सकते हैं। तो अपने देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये है गाइज अपना आज का लास्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, LCM and HCF of two numbers is fourteen and ग्यारह हज़ार पाँच सौ बानवे। If first number is five zero four find the other number. मतलब आपको lcm और hcf दिया गया है दो नंबर्स का, और आपको एक नंबर दिया गया है और आपको दूसरा नंबर फाइंड करना है। तो इसके लिए मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, उसके हिसाब से first number into second number is equal to their HCF into their LCM. जब इस फॉर्मूले के अंदर इस कंप्लीट को पुट करेंगे तो अपने इसका सेकंड नंबर फाइंड कर सकते हैं। फर्स्ट नंबर आपको क्या दिया गया है, फाइव जीरो फोर। सेकंड नंबर आपको फाइंड करना है। HCF आपको क्या दिया गया है सेम नंबर का, फोर्टीन, और आपको lcm क्या दिया है इसका, ग्यारह हज़ार पाँच सौ बानवे, और आपको सेकंड नंबर फाइंड करना है। जब सेकंड नंबर अपने फाइंड करेंगे तो ये आपका बनेगा अपॉन फाइव जीरो फोर। जब इसको हमने सोल्व करेंगे तो आपका आंसर निकल कर आएगा तीन सौ बाईस। ये आपका आएगा इसका आंसर। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन देता हूँ जो कि आप अपने आप सोल्व करके कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। HCF और lcm आपको फाइंड करना है। तो आपका इसमें फर्स्ट है बारह सौ तिरानवे एंड तेरह सौ बाईस। सेकंड आपका हो गया one by six, two by five, nine by twenty one and twelve by twenty three. ये आपके फ्रैक्शंस का आ गया। एंड थर्ड आपका हो गया two nine one, five eight one, triple two and five four one. इन सब का आपको lcm और hcf फाइंड करके अपना आंसर कमेंट सेक्शन में दें। और आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको आज का समझ आएगा टॉपिक। Thank you.